बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत प्यार मिल रहा है आपका। सोशल मीडिया का पैरामीटर हर दिन ये बता रहा है कि दो दिन पहले शुरू हुआ Vistaar News का सीधे मुद्दे की बात शो आपको बहुत पसंद आ रहा है। दो दिन के अंदर सोशल मीडिया और पर्सनल मिलाकर करीब एक हजार लोगों ने मुझसे संपर्क करने की कोशिश की है। छत्तीसगढ़ के कुछ गांव ऐसे भी हैं, विजुअल दिखाइए भाई, जहां टाटा स्काई और एयरटेल के बॉक्स खरीदे जा रहे हैं। जानते हैं क्यों? केवल Vistaar News देखने के लिए। आज नमस्कार नहीं कहूंगा, आज नमस्कार नहीं करूंगा, आज आपके सामने नतमस्तक हूं, नतमस्तक हूं इतना प्यार देने के लिए। यह कहूंगा कि आज के सीधे मुद्दे की बात में आपका स्वागत है और नमस्कार कहकर मैं इस रिश्ते को छोटा नहीं करना चाहता हूं, नतमस्तक होकर इस रिश्ते को और मजबूत करना चाहता हूं। ये जो प्यार आपने दो दिन में दिया है, एक हजार लोग सीधे सीधे, मैं फर्जी आंकड़ा नहीं बताऊंगा, मैं वही आंकड़ा बताऊंगा जो मेरे मोबाइल में है और जो Vistaar News के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में है। तो चलिए आज भी शुरुआत संसद की खबर से करेंगे। संसद में नए स्पीकर के चुनाव में प्रधानमंत्री और राहुल गांधी की एक तस्वीर बड़ी चर्चा में है, विस्तार से बताएंगे, सब कुछ समझाएंगे। दूसरी खबर राहुल गांधी के बदले लिबास की करेंगे। आज संसद में अलग नजर आए हैं राहुल गांधी और पहले एक युवा नेता से नेता दिखाई दिए हैं पूरे पूरे, उसकी बात करेंगे। तीसरी खबर केजरीवाल की करेंगे। केजरीवाल को कोर्ट से एक और बड़ा झटका मिल गया है, पूरी खबर बताएंगे विस्तार से। चौथी खबर किस पर है? आपातकाल अभी पीछा नहीं छोड़ रहा है, आपातकाल आपातकाल की खबर करेंगे। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में मीसा बंदियों का सम्मान हुआ है और क्या क्या हुआ है सब बताएंगे। पांचवी खबर, छत्तीसगढ़ से स्कूलों की खूबसूरत तस्वीर आई है, बात उस भी उसकी भी करेंगे, लेकिन कुछ तस्वीरें ऐसी हैं जो डराती हैं, वो तस्वीर भी दिखाऊंगा। और छठवीं खबर क्या है? बाबा बर्फानी की जय। बाबा बर्फानी की खबर है। उनतीस जून से बाबा बर्फानी की यात्रा शुरू हो रही है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से भी जत्था रवाना हो गया है। और जब आपसे जुड़ा मसला हो तो एक एक तस्वीर से भला मैं आपको कैसे दूर रख सकता हूं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले सत्र का आज तीसरा दिन था, पहली खबर की बात कर लेते हैं। और बहुत बड़ा दिन था, बहुत बड़ा दिन था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी की एक तस्वीर जो आज देश में वायरल है, उसका विश्लेषण करेंगे। लोकसभा में स्पीकर का चुनाव होना था, यह भी विस्तार से बताएंगे। ठीक दस बजकर, याद करिए, ठीक दस बजकर अंठावन मिनट पर प्रधानमंत्री मोदी की एंट्री होती है।
धीरे धीरे लोकसभा में सांसदों का आना शुरू होता है। ये तस्वीर देख लीजिए। पहले ओम बिरला जे डी यू सांसद और केंद्रीय मंत्री ललन सिंह के साथ बैठे हुए थे। कहां बैठे थे? जहां सांसद बैठे हैं वहां बैठे थे। लेकिन ठीक ग्यारह बजे ठीक ग्यारह बजे राहुल गांधी की संसद में पहली तस्वीर सामने आती है। सबसे आगे वाली कुर्सी पर राहुल गांधी बैठे थे। ठीक ग्यारह बजे प्रोटेम स्पीकर की एंट्री हुई। उसके बाद तीसरे दिन लोकसभा की कार्यवाही शुरू होती है। सबसे पहले सांसदों की शपथ हुई। ग्यारह बजकर तीन मिनट पर प्रधानमंत्री मोदी ने स्पीकर के लिए ओम बिरला के नाम का प्रस्ताव रख दिया। सुनाइए।
माननीय सभासदों, माननीय
मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री ओम बिरला जो इस सभा के सदस्य हैं, को इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
प्रधानमंत्री के इस संबोधन के बाद एक एक करके एन डी ए के सभी नेताओं ने अपना समर्थन दिया। यह भी दिखाइए।
मैं प्रस्ताव करता हूं
कि श्री ओम बिरला
जो इस सभा के सदस्य हैं,
उनको स्पीकर के रूप में चुनने के लिए प्रस्ताव देता हूं।
माननीय प्रधानमंत्री जो
प्रस्तुत प्रस्ताव का
मैं अनुमोदन करता हूं।
Shri Om Birla is declared as the Speaker of this House.
ठीक ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर स्पीकर पद के लिए वोटिंग शुरू हुई और थोड़ी ही देर बाद प्रोटेम स्पीकर ने ऐलान कर दिया कि ओम बिरला को ध्वनिमत से अठारहवीं लोकसभा का स्पीकर चुन लिया गया है। यह भी आप सुन लीजिए।
Shri Om Birla is declared elected as the Speaker of this House.
प्रधानमंत्री ने ओम बिरला को उनकी सीट पर जाकर बधाई दी और थोड़ी ही देर बाद लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी भी ओम बिरला को बधाई देने पहुंच गए। प्रधानमंत्री ने राहुल गांधी को इशारा किया। इस रिश्ते पर भी बात करेंगे, पूरा विश्लेषण करेंगे, कुर्ते से लेकर टी शर्ट पर बात करेंगे। राहुल गांधी ने ओम बिरला को हाथ मिलाकर बधाई दी। फिर राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी से भी हाथ मिलाया। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी, नेता विपक्ष राहुल गांधी और संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू नवनिर्वाचित लोकसभा स्पीकर को उनकी कुर्सी तक लेकर गए। यह सम्मान है कि इज्जत है। प्रोटेम स्पीकर ने ओम बिरला को उनकी कुर्सी सौंप दी। यह भी सुना दीजिए।
आपके चेयर है, आप संभालें।
Vistaar News है, एक एक तस्वीर का विश्लेषण इतनी शानदार करेंगे कि आपके जहन में बैठ जाए कि इस ऐतिहासिक दिन में हुआ क्या क्या था, आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। इसके बाद प्रधानमंत्री, नेता विपक्ष और संसदीय कार्य मंत्री ने ओम बिरला को हाथ मिलाकर बधाई दी और नीचे आ गए। और इस तरह ओम बिरला लगातार लगातार ऐतिहासिक बात कह रहे थे, लगातार ओम बिरला दूसरी बार स्पीकर की कुर्सी पर बैठ गए। लेकिन लेकिन सीधे मुद्दे पर आते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं सीधे मुद्दे की बात। आज सबसे ज्यादा चर्चा जिस तस्वीर की है, आगे बात उसी की करते हैं। दिखा दीजिए भाई, राहुल गांधी की तस्वीर दिखाइए। देखिए प्रधानमंत्री से कैसे हाथ मिला रहे हैं राहुल गांधी। पूरे चुनाव में एक दूसरे पर वार पलटवार करते रहे, जमकर बयानबाजी हुई, तू तू मैं मैं हुआ, लेकिन ये भारत के लोकतंत्र की खूबसूरत तस्वीर है, इसलिए दिखाना जरूरी है। इस तस्वीर को देखकर यही लग रहा है अब मामला सब ठीक है। देख रहे हैं आप तस्वीर, ये देखिए मुस्कुराहट देखिए, और ये जो पीले कलर का जूम करके रोक दे रहे हैं हम, इसको देखिए। अगल बगल मनोहर लाल खट्टर और शिवराज सिंह चौहान खड़े हैं, उनके ताली बजाने और उनके चेहरे की मुस्कुराहट देखिए। इसी संसद में याद कीजिए राहुल गांधी इसी कुर्ता पैजामे के परिधान में एक बार आए थे, प्रधानमंत्री मोदी को गले लगा लिए थे। लेकिन लोकतंत्र की यह खूबसूरत तस्वीर है, Vistaar News में हम उसका विश्लेषण करेंगे। और यह तस्वीर इसलिए भी खास है क्योंकि कुछ दिन पहले जब लोकसभा का चुनाव प्रचार प्रसार चल रहा था तो ऐसे लग रहा था जैसे दोनों के बीच तलवारें खींची हैं। लेकिन आज ये तस्वीर लेकिन आज ये तस्वीर देखकर आप ये समझ गए होंगे कि लोकतंत्र की खूबसूरत तस्वीर यही है कि आप मुद्दों की लड़ाई आप मुद्दों की लड़ाई एक दूसरे से लड़िए, लेकिन जब सदन में जब सदन में लोकतंत्र के मंदिर में आपकी मुलाकात हो तो कम से कम एक दूसरे से आप नजर मिलाकर मुस्कुराते रहें, कम से कम इतनी गुंजाइश तो बचना ही चाहिए। आज सदन में, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज सदन में राहुल गांधी कुछ बदले बदले से नजर आ रहे थे। सबसे पहले राहुल गांधी की दो तस्वीर हम आपको दिखाते हैं। इन दो तस्वीरों को देख लीजिए आप, इन दो तस्वीरों को देख लीजिए। ये कल और आज की तस्वीर है। देखिए आप सोचेंगे इसमें अंतर क्या है, वो संविधान की किताब लिए हैं और इसमें देख रहे हैं आप टी शर्ट पहने हैं, कुर्ता। इसी टी शर्ट और कुर्ते का विश्लेषण करूंगा। कल और आज की तस्वीर। पहली तस्वीर में राहुल गांधी सफेद टी शर्ट में सांसद पद की शपथ ले रहे हैं। वहीं टी शर्ट जो पिछले दो साल से चर्चा में है उसकी भी विस्तार से बात करेंगे, लेकिन पहले दूसरी तस्वीर की बात कर लेते हैं। आज की तस्वीर में राहुल गांधी कुर्ता पजामा में नजर आ रहे हैं। राहुल ने अपनी चर्चित टी शर्ट छोड़ दी है, तो चर्चा तो होगी ही, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से याद है मुझे बहुत अच्छे से याद है जब राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे तो पश्चिमी यू पी की उस कड़ाके की ठंड में, तब मैं दूसरे चैनल ए बी पी में हुआ करता था, ये सब कुछ आपको बताऊंगा मैं। उस समय की पश्चिमी यूपी की कड़ाके की ठंड बताऊंगा, लेकिन अब सीधे मुद्दे की बात करते हैं। आज राहुल गांधी सदन में बड़ी जिम्मेदारी के साथ पहुंचे थे। बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिली है, बहुत बड़ी। दस साल बाद सदन को नेता विपक्ष मिला है, दस साल बाद, याद रखिएगा। अब जिम्मेदारी बदली है तो परिधान भी बदल गया है। अब समझ में आया दोनों तस्वीरों का फर्क? एक बार फिर दिखाइए पी सी आर सूर्यपाल, एक बार फिर दिखाइए दोनों तस्वीर, दोनों तस्वीर दिखाइए, क्योंकि आज देखना चाहेंगे, आज देखना चाहेंगे दर्शक, देखना चाहेंगे Vistaar News जो देख रहे हैं वो ये देखना चाहेंगे कि इस टी शर्ट में ऐसा लग रहा था कि राहुल गांधी अभी इसी टी शर्ट में पूरी राजनीति करेंगे, इसी टी शर्ट में राजनीति करेंगे और ऐसे ही टी शर्ट में सभाओं को संबोधित करेंगे। लेकिन अब चूंकि मामला समझिए, कल राहुल गांधी बतौर सांसद पहुंचे थे और आज लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष के तौर पर पहुंचे, तो राहुल फिर से अपने कुर्ता पजामा वाले पुराने अंदाज में दिख गए। पिछले दो साल से राहुल गांधी अपनी सफेद टी शर्ट में ही नजर आ रहे थे। आपको याद दिला दें, जब राहुल गांधी ने अपनी पहली भारत जोड़ो यात्रा सात सितंबर दो हज़ार बाईस को शुरू की थी, तब राहुल के टी शर्ट पर खूब सियासत हुई थी, खूब राजनीति हुई थी। सितंबर दो हज़ार बाईस में राहुल गांधी के टी शर्ट पर किया बीजेपी का ये ट्वीट, याद है? नहीं याद है? देखिए बीजेपी ने क्या लिखा, भारत देखो, जिसमें एक तरफ राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की तस्वीर है और दूसरी तरफ टी शर्ट का दाम लिखा है इकतालीस हजार इकतालीस हजार दो सौ संतावन रुपया लिखा है। टी शर्ट मतलब आप समझ रहे हैं। अब भाई इकतालीस हजार का टी शर्ट है तो चर्चा होगी, चर्चा होगी तो कंपनी देखा जाएगा, कंपनी देखा जाएगा तो फिर कहे कहा जाएगा India में है कि नहीं है, कहां मिलती है, ये सब कुछ समझ रहे हैं आप। अब बर्बरी का टी शर्ट है, चश्मा उश्मा कोई हमारे अगल बगल अगर लगा के निकलता है तो हम लोग एक बार घूरते हैं। ईमानदारी से आप अगर अपने दिल पर हाथ रख के पूछेंगे तो जैसे ही कोई ब्रांड देखते हैं, जैसे ही कोई ब्रांड देखते हैं तो घूर के देखते हैं और ब्रांड से पहचान लगाते हैं कि आदमी बहुत पैसा वाला है। तो इकतालीस हजार रुपया, इकतालीस हजार दो सौ संतावन रुपया का टी शर्ट पहनकर वो पूरे कड़ाके के ठंड में अगर घूम रहे थे तो बीजेपी को लगा कि काहे भैया इतनी ठंड में ठंड क्यों नहीं लग रही है, तो कीमत ही बता दिया जाए। खैर ये तो रहे बीच में आपको जो गुदगुदाने वाली बात होती है ना, वो मैं अपने अंदाज में इसलिए बताता हूं कि टी शर्ट की चर्चा Gyanendra Tiwari क्यों कर रहे हो, इसलिए कर रहा हूं क्योंकि देश का सबसे बड़ा सियासी दल इस टी शर्ट पर बात कर चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीजेपी की इस पोस्ट के बाद चर्चा होने लगे कि भाई राहुल गांधी बहुत ही महंगा टी शर्ट पहनते हैं। जब बीजेपी ने राहुल गांधी के टी शर्ट का मुद्दा उठाया तो राहुल गांधी ने टी शर्ट को ही अपनी पहचान बना ली। फिर क्या, सात सितंबर से शुरू हुई यात्रा से लेकर कल तक सिर्फ टी शर्ट में ही नजर आए।
दिल्ली में कड़ाके की ठंड के बीच राहुल जब टी शर्ट पहनकर भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल शामिल हुए तो पूरे देश में चर्चा बन गई ये तस्वीर, चर्चा और कौतूहल का विषय बन गया। चौबीस दिसंबर दो हज़ार बाईस की है। दिल्ली में तापमान, ये जो तस्वीर दिखा रहा हूं ये कब की है? चौबीस दिसंबर दो हज़ार बाईस की। दिल्ली में तापमान छह से आठ डिग्री सेल्सियस था, तब भी राहुल गांधी टी शर्ट ही पहनते थे। देखिए तस्वीर को, साथ चलने वाले मोटे मोटे जैकेट, स्वेटर, सिर पर टोपी पहने हैं, लेकिन लेकिन राहुल गांधी राहुल गांधी ने तब भी अपनी टी शर्ट नहीं छोड़ी थी और कह दिया था, आपको हमारी टी शर्ट से दिक्कत क्यों है? राहुल गांधी ने ऐसा क्या कहा था इकतीस दिसंबर को, सुनाइए जरा।
भाई मैं मुझे बताओ एक बात, मुझे समझा, मुझे समझ नहीं आ रही बात। ये ये टी शर्ट से आपको इतनी डिस्टर्बेंस क्यों हो रही है? तो क्या आप चाहते हो मैं स्वेटर पहन लूं? मतलब इससे इतनी डिस्टर्बेंस क्यों हो रही है लोगों को? नहीं एक्चुअली मैं आपको सीरियसली बताऊं, मुझे ठंडी नहीं लग रही अभी तक, और मैं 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 पता नहीं मुझे लग नहीं रही है, मगर मगर मैंने मैं सोच रहा हूं कि जैसे ही मुझे ठंड लगनी शुरू हो जाएगी मैं मतलब स्वेटर पहनना शुरू कर दूंगा, बट अभी तक मुझे ठंड नहीं लग रही है।
जब वहां सब स्वेटर साल ओढ़ के रजाई गद्दा लेकर आपके साथ टहल रहे हैं और आपको ठंडी नहीं लग रही है तो लोग पूछेंगे तो ना राहुल जी। लेकिन सही बात है, आप ठीक कह रहे हैं, सबको अपनी मर्जी से पहनने का अधिकार है, लेकिन टी शर्ट पहनिए राहुल जी, कोई नहीं रोकेगा, बिल्कुल नहीं रोकेगा। लेकिन तापमान माइनस में चला जाए, कंपा देने वाली ठंड पड़ने लगे, तब मत पहनिए। आप बड़े नेता हैं, आपकी चिंता होती है लोगों की, इसलिए लोग आपसे कहते हैं कि भाई टी शर्ट मत पहनिए, ठंड है, कम से कम अगर आप स्वेटर पहन लेंगे तो ठंड से बचेंगे, चिंता करते हैं। खैर, राजनीति अगर टी शर्ट पर होगी तो आपको प्रतिक्रिया देने का अधिकार है, आपने भी अपनी प्रतिक्रिया दी। अभी पिछले ही हफ्ते राहुल गांधी का जन्मदिन था, उन्नीस जून को जन्मदिन था। रुकिए रुकिए, उन्नीस जून को जन्मदिन था, ये मुझे बहुत अच्छे से याद है। जानते हैं क्यों? क्योंकि मेरी पत्नी का भी जन्मदिन था। तो मेरी पत्नी का जन्मदिन है और उसी दिन राहुल गांधी का जन्मदिन है, तो मैं कैसे भूल सकता हूं? राहुल गांधी का जन्मदिन अगर मान लीजिए भूल भी गया तो पत्नी का जन्मदिन कैसे भूलूं? घर में जाना है, खाना खाना है, पत्रकारिता के पेशे में हूं, सुबह निकलता हूं, रात को जाता हूं, इसलिए पत्नी का जन्मदिन, शादी का सालगिरह, सब कुछ याद रखना पड़ता है। उस दिन रहे या ना रहे, बुलेटिन देख रही होगी तो आज खाना मिलने की संभावना कम है। चलिए खबर में आते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसलिए राहुल गांधी का जन्मदिन याद है। उसी दिन राहुल गांधी ने अपने टी शर्ट को लेकर एक पोस्ट किया, सुन लीजिए। राहुल गांधी ने खुद बताया है क्यों पहनते हैं सफेद टी शर्ट, सुनाइए।
This t-shirt for me symbolizes transparency, simplicity and perseverance. I'm sure you use these values and fight for these values in your life. This t-shirt for me symbolizes transparency, simplicity and perseverance. I'm sure you use these values and fight for these values in your life.
पारदर्शिता, दृढ़ता, संकल्प की ये तस्वीर। अब आज राहुल गांधी ने ये टी शर्ट छोड़ी है, कल फिर पहन सकते हैं, जाएंगे कहीं तो पहनेंगे, ये मुद्दा नहीं है, लेकिन टी शर्ट पर इतनी सियासत हुई इसलिए आपको विस्तार से बताना जरूरी है। टी शर्ट छोड़ी है तो चर्चा तो होगी ही। तो राहुल आज नए लिबास और नए पद के साथ संसद में एंटर किए। पिछले दो लोकसभा चुनावों में कांग्रेस के पास इतनी भी सीट नहीं थी कि कांग्रेस को नेता विपक्ष का पद मिल सके, लेकिन कल इंडिया गठबंधन की बैठक में यह तय कर लिया गया कि राहुल गांधी ही लोकसभा में विपक्ष की आवाज बुलंद करेंगे, यानी नेता विपक्ष होंगे राहुल गांधी। ये भी दिखा दीजिए, सुना दीजिए।
I, Rahul Gandhi,
Informing the decision of appointment of appointment of Rahul Gandhi as the leader of opposition in the Lok Sabha.
this house represents the voice of India's people.
उनको बधाई, उनको बधाई और विपक्ष को साथ लेकर के चले।
राहुल गांधी जी के लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनने से न सिर्फ कांग्रेस में, कांग्रेस कार्यकर्ताओं में, लेकिन पूरा विपक्ष, समूचा जो इंडिया अलायंस है, सभी लोगों में एक ऊर्जा का संचार हुआ है।
अब अगर चूंकि उसे पहली बार संवैधानिक पद पर आए हैं तो इतना उम्मीद हम लोग जरूर करेंगे कि संविधान के प्रति लेकर संकल्प लेने वाले लोग संविधान का सम्मान करें।
देखिए, सीधी सी बात है, संख्या बल बहुत है इस बार, और राहुल जी ने स्वीकार किया कि वो एल ओ पी रहेंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं उनको।
उनके नेता विपक्ष बनने से पार्टी को मजबूती मिलेगी।
मुझे नहीं लगता कि जो प्रतिपक्ष की सकारात्मक भूमिका होती है उस तरह की भूमिका वो निभा पाएंगे।
नेताओं के बयान, उनकी प्रतिक्रिया, पक्ष हो या विपक्ष, सब सुनाना विस्तार से आपको जरूरी है, ताकि आप जब Vistaar News देख रहे हो तो आज ये समझ जाएं कि आज का दिन क्यों अहम है और मैं क्यों इस खबर पर इतनी चर्चा कर रहा हूं। अठारहवीं लोकसभा में कांग्रेस पार्टी थोड़ी मजबूत तो हुई है, लेकिन सौ के आंकड़े से इस बार भी दूर ही है, पर ठीक ठाक बढ़त मिली है। चलिए, नेता विपक्ष बनने पर बहुत बहुत बधाई हो राहुल गांधी जी आपको। आगे बढ़ें, इजाजत है ना, सब कुछ समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरी खबर की बात कर लेते हैं। चलिए आप बा, अब बात करेंगे केजरीवाल की। इसलिए पलटा हूं कि केजरीवाल को राहत नहीं मिली है, जेल से इन आउट का सिलसिला जारी है। और ये जो बीजी में फोटो लगी है बेहाल केजरीवाल की, ये इसलिए आपको दिखा रहा हूं और मुड़ रहा हूं क्योंकि आज भी केजरीवाल को झटका मिला है। केजरीवाल खबर में जब भी आते हैं तो गर्मी बढ़ा देते हैं। आज फिर से सोशल मीडिया पर केजरीवाल ट्रेंड कर रहे हैं, ट्रेंड कर रहे हैं, मानिए या ना मानिए। सुरक्षा एजेंसियों के जंजाल में फंस चुके हैं केजरीवाल। आज केजरीवाल को कोर्ट से एक और बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने केजरीवाल को तीन दिन की सी बी आई रिमांड पर भेज दिया है। C B I C B I ने उनकी पांच दिन की हिरासत मांगी थी, लेकिन राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को तीन दिन की सी बी आई रिमांड पर भेजने का फैसला सुनाया है और उनतीस जून को शाम सात बजे केजरीवाल को कोर्ट में दोबारा पेश होना होगा। पहले से ई डी की गिरफ्तारी में है केजरीवाल। इक्कीस मार्च को ही ई डी ने केजरीवाल को गिरफ्तार किया था और वजह है दिल्ली में शराब घोटाला। दिल्ली सरकार ने विवादित शराब नीति को मंजूरी दी, खास लोगों को लाभ देने के लिए मन मुताबिक संशोधन किए। ये कौन कह रहा है? ये सी बी आई कह रहा है, ये सी बी आई की दलील है। प्रॉफिट मार्जिन पांच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत कर दिया। सोलह मार्च दो हज़ार इक्कीस को दक्षिण के शराब कारोबारी से मुलाकात की। तो क्या क्या कहा सी बी आई ने, क्या क्या कहा आपको मैं समझा रहा हूं। और देखिए, विवादित शराब नीति को मंजूरी दी, खास लोगों को लाभ देने के लिए, और प्रॉफिट मार्जिन पांच से बढ़ाकर बारह परसेंट कर दिया। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूं, ये खास लोगों को लाभ देने के लिए मन मुताबिक संशोधन, और यही दलील देकर यही दलील देकर सी बी आई ने कोर्ट से रिमांड मांगी थी। कितने दिन की? पांच दिन की। लेकिन मिली कितने दिन की? तीन दिन की। और अब इन्हीं सब दलील को लेकर केजरीवाल की रिमांड मांगी गई थी और अब कोर्ट ने तीन दिन की रिमांड पर भेज दिया है। चलिए अब अगली खबर पर चलते हैं। केजरीवाल का मसला आपको बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि केजरीवाल जब जेल गए थे तो पूरे देश में बवाल मचा था। जब वो चुनाव प्रचार के लिए बाहर आए थे, चुनाव प्रचार ही कर रहे थे, जब कुछ देर के लिए वो बाहर आए थे तब भी बवाल मचा था। जब वो जेल गए और राजघाट गए अपने पूरे नेताओं के साथ, तब भी बवाल मचा था। और आज जब तीन दिन की रिमांड मिली है तब भी लोग जानना चाहते हैं कि आखिर केजरीवाल की रिहाई कब होगी। इसलिए विस्तार से आपको सब कुछ मैंने बता दिया। कल आपातकाल का विश्लेषण Vistaar News ने आपको ऐसा दिखाया था कि आप समझ गए होंगे कि अगर प्रधानमंत्री आपातकाल का जिक्र कर रहे हैं तो Vistaar News आपको आपातकाल का विश्लेषण इतने विस्तार से क्यों दिखा रहा है। आपातकाल, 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 बस इसी की चर्चा हो रही है। कल भी विस्तार से समझाया गया था क्या है आपातकाल, क्यों लगा, किसने लगाया। नहीं देखे हैं तो Vistaar News के सोशल मीडिया में जाकर जरूर देख लीजिए, सब कुछ समझ आ जाएगा। आज संसद में नए स्पीकर ओम बिरला ने संसद में उन्नीस सौ पचहत्तर में लगे आपातकाल की निंदा की है, ये भी सुन लीजिए।
ये सदन उन्नीस सौ पचहत्तर में देश में आपातकाल इमरजेंसी लगाने के निर्णय की कड़े शब्दों में निंदा करता है। इसके साथ ही हम उन सभी लोगों की संकल्प शक्ति की सराहना करते हैं जिन्होंने इमरजेंसी का पुनर्जोर विरोध किया, अभूतपूर्व संघर्ष किया और भारत के लोकतंत्र की रक्षा का दायित्व निभाया। भारत के इतिहास में पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर के उस दिन को हम हमेशा काले अध्याय के रूप में जाना जाएगा। इस दिन तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने देश में इमरजेंसी लगाई और बाबा साहब अंबेडकर द्वारा निर्मित संविधान पर प्रचंड प्रहार किया था।
राजनीति का चरित्र भी गजब होता है। कुर्सी में बैठते ही आप महान हैं, आप महान हैं, संसद में संरक्षण दीजिएगा, और जैसे ही बात आपातकाल की आई तो उसी कुर्सी के साथ सियासत होने लगी। खैर, सियासत का चरित्र यही है। एक तरफ सदन में उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा सरकार ने जो इमरजेंसी लगाई थी उस पर हंगामा हो रहा है, तो दूसरी तरफ आज मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से मीसा बंदियों का सम्मान समारोह रखा गया था। ये दो तस्वीरें देख लीजिए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भोपाल में सी एम हाउस में मीसा बंदियों का सम्मान कर रहे हैं, उन पर फूल बरसा रहे हैं। दूसरी तस्वीर में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय रायपुर सी एम हाउस में मीसा बंदियों का सम्मान कर रहे हैं। जिन मीसा बंदियों का मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के मुखिया सम्मान कर रहे हैं, आप जानना चाहेंगे ना वो कौन है? आप ये जानना तो चाहेंगे कि आखिर ये मीसा बंदी कौन है। तो मीसा बंदी मीसा बंदी तीन दिन से लगातार ये सुनते आ रहे हैं ना, आपातकाल का नाम आता है तो साथ में मीसाबंदी नाम भी आ ही जाता है। तो पहले ये ही समझा देता हूं कि कौन है ये मीसाबंदी। दरअसल उन्नीस सौ इकहत्तर में एक विवादास्पद कानून लाया गया जिसका नाम था maintenance of internal security act.
शॉर्ट में कहें तो मीसा। आपातकाल के दौरान करीब एक लाख लोगों की गिरफ्तारी इसी मीसा एक्ट के तहत हुई, इसलिए इस दौरान गिरफ्तार लोगों को मीसा बंदी कहा जाता है। समझ गए? थोड़ा और आसान कर देता हूं। लालू यादव की बेटी का नाम याद है? मीसा भारती है। दरअसल आपातकाल के दौरान जब लालू यादव खुद मीसा बंदी के तौर पर जेल में थे तो उसी दौरान उनकी बेटी का जन्म हुआ। उनकी कितनी बेटी हैं इस पर मैं नहीं जाऊंगा। और उन्होंने अपनी बेटी का नाम इसी विवादास्पद कानून के नाम पर रखा, मीसा। तो अब तो आप समझ गए ना क्या होता है ये मीसा बंदी। विपक्ष संविधान हाथ में उठाकर सवाल उठाएगा तो बीजेपी मीसा बंदियों का सम्मान करके आपको इतिहास का काला अध्याय इमरजेंसी बार बार याद दिलाएगी। और सिर्फ याद ही नहीं दिलाएगी, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने तो ऐलान भी कर दिया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ऐलान कर दिया है कि मध्य प्रदेश के स्कूलों में आपातकाल का संघर्ष पढ़ाया जाएगा। सुनिए क्या कहा मोहन यादव ने।
मध्य प्रदेश की सरकार सदैव लोकतंत्र सेनानियों का सम्मान करती है और इस मामले में जिस ढंग से उनका संघर्ष है वो सदैव पूजनीय है। मैं अपनी ओर से सबको नमन भी करता हूँ और लोकतंत्र दुनिया में अगर जीवित है तो उसका बड़ा बड़ा कारण इनका संघर्ष है और कांग्रेस की वो कुरीतियों के खिलाफ अपने आप को दांव पर लगाकर जिस ढंग का जीवन जिया, ये बड़ी बात थी। आज हमने उनके संबंध में कई मांगों को माना है। उम्मीद करेंगे कि लोकतंत्र में उनके संघर्ष को भी स्मरण करें और भविष्य में कभी ऐसी काली छाया देश पे नहीं आए।
मुख्यमंत्री अपनी बात बता रहे थे। इसके अलावा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आपातकाल आपातकाल की पचासवीं वर्षी पर सात सौ पचास मीसा बंदियों के लिए कई सुविधाओं का भी ऐलान किया, जिसमें कहा, क्या कहा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों और लोकतंत्र सेनानियों का अंतिम संस्कार राज्य की सम्मान के साथ किया जाएगा। अंत्येष्टि के लिए आठ हजार की जगह अब दस हजार रुपए दिया जाएगा। सर्किट हाउस में रुकने पर पचास प्रतिशत की छूट मिलेगी। दिवंगत लोकतंत्र सेनानियों को ताम्रपत्र दिए जाएंगे। टोल नाका में छूट मिलेगी। आयुष्मान कार्ड में सुविधा दी जाएगी। मेडिकल इमरजेंसी में एयर एम्बुलेंस का इंतजाम किया जाएगा। ये आज ऐलान किया गया है मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने। एयर टैक्सी के किराए में पच्चीस प्रतिशत की छूट मिलेगी। मध्य प्रदेश की ही तरह छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने भी मीसा बंदियों का सम्मान किया। रायपुर सी एम हाउस में आपातकाल स्मृति दिवस, काला दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें प्रदेश के सभी लोकतंत्र सेनानियों का सम्मान किया गया। इस मौके पर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री सी एम विष्णुदेव साय ने भी एक बार फिर आपातकाल के काले दिनों की याद दिलाई। विष्णुदेव साय ने क्या कहा है यह भी आपको सुना देता हूं।
मीडिया जगत का अधिकार छीन लिया गया था। कहते हुए भी दुख लगता है कि कैसे सबको जेल में ठूंस दिया गया, कैसे बर्बरता के साथ नसबंदी हुआ, कुंवारे लोगों का भी नसबंदी हो गया कि इस कहते हुए भी शर्म लगता है। ये इमरजेंसी में इस देश के लोगों के साथ ये बर्बरता हुआ, ये सब आप सब लोग जानते हैं। और इसके यादगार में हम लोग पच्चीस जून को काला दिवस मनाते हैं।
प्रदेश के अलग अलग हिस्सों से आए मीसा बंदियों ने आपातकाल के दौरान हुए आप बीती भी सुनाई है। Vistaar News की एक खासियत है कि केवल खबर दिखाकर आगे नहीं बढ़ते, जो है उसके फैक्ट तह तक जाते हैं और उन भावनाओं को भी आपको सुनाते हैं। इमरजेंसी की चोट से जब पूरा देश कराह रहा था, जेल भरे जा रहे थे, क्या मंजर था जिस आपातकाल का जिक्र हो रहा है, उस समय क्या थी स्थिति, ये भी सुनना है आपको, तो ये भी सुना देता हूं, सुनाइए जरा।
उस समय इनको अंदर ले गए थे, पैर अंदर ले गए थे। और ये हमारे बीस महीने तक के थे, चार महीने उतना ऐसे जहाँ पाते थे वहीं से पकड़ पकड़ के ले जाते थे उस समय। और ये घर के बाहर थे, बच्चे लोग ऐसे स्कूल में पढ़ रहे थे, वहाँ से इसको पकड़ के ले गए थे। कहीं कहाँ ले जाना है, कहाँ कुछ बताते चेताते नहीं थे। चार महीने तक एकदम नजर बंद करके रखे थे रखे थे कहाँ है कोई मालूम नहीं। चार बार चार महीने के बाद पता चला कि हाँ ये इसको सेंट्रल जेल में।
खुद मीसा बंदी था। हम लोग सत्याग्रह करके तेरह लोग गए थे मानक चंद सुराना के सानिध्य में, तेरह लोग गए थे एक जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर के।
क्या हुआ था?
मीसाबंदी हम लोग नारा लगाए थे।
बच्चे जिन जो कोई खड़ा नहीं होना और जिसकी पढ़ाई नहीं खत्म हुई, शुरुआत नहीं, छोटे छोटे बच्चे वो घर से निकल के कोर्ट जाने के लिए निकलते, उनको अचानक दरवाजा में निकल के खड़े थे शायद पहले से, ले गए उनको पकड़ के। हमको पता तक नहीं चला कि हम लोग चिल्लाते रहे, क्या हो गया, क्या हो गया, क्यों ले जा रहे, कहाँ ले जा रहे।
पचास साल हो गए हैं, लेकिन टेलीविजन में इनके दर्द को दिखाने के पीछे का मकसद ये था कि आज भी इनके जख्म भरे नहीं हैं। लेकिन चलिए, अगर मुख्यमंत्री निवास में बुलाकर मुख्यमंत्री इनका सम्मान करते हैं, इनके लिए योजनाओं का ऐलान करते हैं, तो कम से कम कुछ तो राहत मिलेगी। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं और छत्तीसगढ़ से है वो खबर। छत्तीसगढ़ से है स्कूल चलें हम। आज ये हंसते खिलखिलाते नन्हे मुन्ने छोटे छोटे बच्चों की कहानी दिखाऊंगा। स्कूल चले हम ये नहीं दिखाऊंगा, ये Vistaar News है, इसमें कई पहलुओं पर बात करूंगा और ऐसी ऐसी तस्वीर दिखाऊंगा कि जो आप कहेंगे कि आज के दिन ये तस्वीर आप कहां से लेकर आए हैं Vistaar News वालों। तो आप अगर इस खबर को देखना चाहते हैं, अगर आप ये सोच रहे हैं कि केवल स्कूल चलो की कहानी है, तो रुक जाइए, इस पूरी कहानी को ध्यान से देखिएगा। ऐसी तस्वीर आपको किसी भी टेलीविजन news channel में नहीं मिलेगी, आपसे दावा कर रहा हूं। दिल थाम कर बैठिएगा, ऐसी तस्वीर दिखाऊंगा, ऐसी तस्वीर दिखाऊंगा जो कैमरे में कभी आज से पहले कैद ही नहीं हुई है। तो चलिए स्कूल चले हम की शुरुआत करते हैं। आज से छत्तीसगढ़ में भी स्कूल खुल गए हैं। मैं भी अपने बच्चे को आज सुबह सुबह स्कूल छोड़ने गया था। मेरी तरह बहुत से माँ बाप ने आज थोड़ी राहत की सांस ली होगी। अब आप ये कहेंगे कि राहत की सांस क्यों? क्या है ना, बच्चे इन छुट्टियों में कभी कभी इतना उधम मचाते हैं, इतना उधम उधम मचाते हैं कि लगता है कि कम से कम कुछ देर तो स्कूल चले जाएं, थोड़ी राहत मिलेगी, घर तो आना ही है वापस। खैर, स्कूल चले हम, ये लाइन सुनते ही उस स्कूल के दिनों की यादें ताजा हो जाती हैं। ये साल दो हज़ार में सरकार द्वारा शुरू की गई योजना है। ज्यादा से ज्यादा बच्चों को स्कूल पहुंचाने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। आज बच्चे स्कूल पहुंचे तो पूरे प्रदेश से मेरे साथियों ने तस्वीरें भेजी हैं। ऐसी ऐसी तस्वीरें दिखाऊंगा कि जब तक आप देखेंगे, केवल देखेंगे, दूर नहीं हो सकते टीवी से। पहले अच्छी तस्वीर की बात करूंगा, फिर तो जो बुरी तस्वीर आई है वो भी दिखाऊंगा। हमारे आपके बच्चों से जुड़ा मामला है, इसलिए सब बताऊंगा। कहीं नक्सलियों के गढ़ में आजादी के बाद पहली बार स्कूल खुला है, तो कहीं बच्चों के पैर धोकर उन्हें स्कूल के अंदर लाया गया। छोटे छोटे बच्चों की स्कूल जाती प्यारी तस्वीरें जिन्हें देख दिल खुश हो जाए। चलिए सीधे आपको तस्वीरों के सहारे ही आपको समझाने की कोशिश करता हूं और उनकी ही कहानी सुनाता हूं, सीधे मुद्दे की बात करता हूं। यह तस्वीर बहुत खास है। मेरे साथी शहनवाज खान ने नक्सलियों के गढ़ में कई किलोमीटर लंबा सफर तय कर कर दिखाया है। आप तक एक ऐसे गांव की तस्वीर पहुंचाई है जहां आजादी के सतहत्तर साल बाद पहली बार स्कूल खुला है। मैंने बोला था ना आपसे, पहली बार तो स्कूल खुला है तो तस्वीर कोई कहां से ला सकता है। आजादी के सतहत्तर साल बाद पहली बार स्कूल खुला है और ये इलाका कैसा है सुनते जाइएगा। सुकमा जिले की ये दुलेड़ एल्म गुंडा गांव की तस्वीर है। बस्तर का ये इलाका पिछले चालीस सालों से नक्सलियों के कब्जे में है। यहां कोई स्कूल नहीं बन सका तो इस झोपड़ी को ही स्कूल बना दिया गया। दिखाइए झोपड़ी। आपको लगेगा कि झोपड़ी में बच्चे पढ़ रहे हैं और मैं इसे अच्छी तस्वीर बता रहा हूं। अरे भाई, मैं इन इलाकों में कई बार रिपोर्टिंग करने गया हूं। झोपड़ी वाली तस्वीर दिखाइए। यहां नक्सलियों के खौफ के बीच स्कूल का खुलना और उनमें बच्चों का पहुंचना कितनी बड़ी बात है, ये मैं आपको शब्दों में नहीं समझा सकता। पैदल नहीं जा सकते, आपको पगडंडी नहीं, रास्ते ही नहीं मिलेंगे। इसलिए इस तस्वीर को दिखाना जरूरी है जिससे इस पर प्रशासन का ध्यान जाए। तस्वीर को ऐतिहासिक नहीं बता रहा हूं, इस कोशिश को सलाम कर रहा हूं और प्रशासन की आंखें खोल रहा हूं कि ये जो झोपड़ी वाली तस्वीर है, जहां बच्चे पहुंचने की हिम्मत जुटा पा रहे हैं, जहां शिक्षक पहुंच रहे हैं, वहां आपकी भी नजर जाए, कलेक्टर महोदय की नजर जाए, शिक्षा विभाग की नजर जाए, शिक्षा मंत्री की नजर जाए, ताकि यहां पक्की इमारत बन सके और ये झोपड़ी पक्की इमारत में बदल जाए। चलिए अब बाकी तस्वीर भी दिखा देते हैं। पहली तस्वीर देखिए, बस्तर के कोंडा गांव की तस्वीर, जहां स्कूल के पहले दिन शिक्षक छोटे बच्चों के पैर धो रहे हैं। कितनी खूबसूरत तस्वीर है। दूसरी तस्वीर प्रदेश के आखिरी कोने नक्सल प्रभावित कोंटा से आई है, जहां छोटे छोटे बच्चे स्कूल खुलने से पहले ही पहुंच गए और गेट के बाहर इंतजार कर रहे हैं बैग बजनी लेकर कि कब स्कूल खुले और कब हम अंदर जाएं। तीसरी तस्वीर एम सी बी जिले यानी मेरे जिले मनेंद्रगढ़ की है। मैं मनेंद्रगढ़ जिले से आता हूं और वहां की तस्वीर है, बच्चों का तिलक लगाकर स्वागत किया जा रहा है। चौथी तस्वीर रायगढ़ की है। रायगढ़ में बच्चों का अनोखे तरीके से स्वागत किया जा रहा है। इन तस्वीरों को आप देख लीजिए। पांचवी तस्वीर कोरिया की है। कोरिया जिले में तो बच्चों को साइकिल ही दे दी गई। ये अच्छी तस्वीर है कि आज आए हैं तो कुछ गिफ्ट लेकर जाएं। और आखिरी तस्वीर सुकमा की है, वही सुकमा जिसका जिक्र सबसे पहले किया था। और भी कई तस्वीरें हैं, लेकिन अब सीधे मुद्दे की बात करते हैं, क्योंकि ये Vistaar News है, यहां सिर्फ आपकी बात होती है, असल मुद्दों की बात होती है। तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि आपको इन तस्वीरों के उन पहलुओं को भी बता दूं जिसमें सुधार की सख्त जरूरत है। हर तस्वीर इतनी सुंदर और प्यारी नहीं थी। मेरे कुछ साथियों ने जो तस्वीरें भेजी वो दिल दिल दुखाने वाली थी, दुखी करने वाली थी, डराने वाली है और चिंता करने वाली है। चलिए वो भी दिखा देता हूं। अब ये तस्वीर देख लीजिए। ये तस्वीर महासमुंद जिले से आई है। सरायपाली के मुरमुरी गांव में स्कूल की पूरी की पूरी छत ही गायब है, क्योंकि मरम्मत का काम चल रहा था और ठेकेदार ने स्कूल खुलने से पहले काम पूरा नहीं किया। अगली तस्वीर की बात कर लेता हूं। दूसरी तस्वीर कवर्धा की है। स्कूल की दीवार पर बड़ी दरार है, छतों से पानी टपकता है, इमारत की हालत ऐसी है कि पता नहीं कब गिर जाए। वहीं धमतरी जिले के कुरुद में तो भाटा गांव स्कूल की बिल्डिंग इतनी जर्जर है कि परिजनों ने ही बिल्डिंग में ताला लगा दिया है। वो तस्वीर भी देख लीजिए। सक्ती जिले में तो एक ऐसा भी गांव है जहां आजादी के बाद से आज तक स्कूल ही नहीं खुल पाया है। तस्वीरें लोहराकोट पंचायत के आश्रित ग्राम तांदूल डीह से आई है।
खैरागढ़ के जंगलपुर गांव में स्कूल जर्जर हो गया है, स्कूल में शौचालय तक नहीं है। अब ये तस्वीर भी देख लीजिए, ये तस्वीर महासमुंद जिले की। सरायपाली के मुरमुरी गांव में स्कूल की पूरी की पूरी छत ही गायब है, क्योंकि मरम्मत का काम चल रहा था और ठेकेदार ने स्कूल खुलने से ही मना कर दिया। आगे बढ़ेंगे, ऐसी कई तस्वीरें हैं जिन्हें देखकर लगता है कि कैसे स्कूल चले हम, कैसे स्कूल चले। क्या हम और आप अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में पढ़ने भेज सकते हैं? नहीं ना। थोड़ा रुक कर सोचिए ना, क्या ऐसे स्कूल जहां की दीवारें कमजोर पड़ गई हों, छत से पानी रिसता हो, शौचालय तक ना हो, ऐसे खंडहर स्कूलों में आप अपने बच्चों को भेजेंगे? मैं तो नहीं भेजूंगा। कहते हुए बुरा लग रहा है, लेकिन फिर बिना किसी हिचक के कहूंगा, अपने बच्चों को ऐसे जर्जर स्कूल में नहीं भेज सकता। लेकिन उन मां बाप का क्या जिनकी मजबूरी है ऐसे स्कूलों में अपने बच्चों को भेजना। स्कूल चले हम ठीक है, लेकिन कैसे स्कूल चले हम, जिनके पास मेरे आप की तरह दूसरा ऑप्शन नहीं है, जो मजबूरी में ही सही अपने बच्चों को सही पढ़ने तो भेजते हैं। सोचिए, ऐसे स्कूल में तैयार होगा देश का भविष्य? ऐसे स्कूलों को सुधार के लिए तत्काल सरकार को निर्णय लेना चाहिए और जिला प्रशासन को तो इस रिपोर्ट का संज्ञान ले लेना चाहिए, ताकि बच्चों का भविष्य सुरक्षित रहे, बेफिक्र पढ़ाई कर सकें। ये चिंता का विषय है। खैर, अभी नई सरकार बनी है, थोड़ा वक्त दीजिए, कुछ महीने ही हुए हैं, उम्मीद करते हैं सरकार सुध लेगी और सब ठीक होगा। इस इस स्टोरी के पीछे पूरी मेहनत किसने की है? मेरे सहयोगी संजय ठाकुर ने। और संजय के साथ जब हम लोग जिक्र कर रहे थे तो हम और संजय ने इस बात को आपस में एक फैसला लिया कि हम बहुत अच्छी तस्वीर दिखाएंगे, स्कूल चले हम दिखाएंगे, लेकिन जो हकीकत है उस हकीकत से भी हमको रूबरू करवाना चाहिए। प्रशासन को कम से कम इन तस्वीरों के सहारे सावधान करना चाहिए। बस्तर में झोपड़ी की तस्वीर को संजय मैं अच्छी क्यों बताऊं, यही बता दीजिए आप कि मैं उस झोपड़ी पर सुकून क्यों महसूस कर रहा हूं।
ये दुलेर गांव की तस्वीर है, सुकमा जिला का वो इलाका जो हिड़मा का इलाका है, पी एल जी ए बटालियन एक का इलाका है। चालीस सालों से यहाँ किसी सरकारी कर्मचारी की हिम्मत नहीं है कि इस गांव में कदम रख पाए। वहाँ अगर स्कूल खुलता है शिक्षा दूत के माध्यम से और वहाँ अगर बच्चे स्कूल तक पहुँचते हैं तो ये तस्वीर, ज्ञानेंद्र जी, हम और आप तो पंद्रह सालों से इस इलाके में जा रहे हैं, हम जानते हैं ना कि पंद्रह सालों में क्या कुछ बदल गया, यहाँ स्कूल खुल गया।
संजय, ये बच्चे वहां पढ़ रहे हैं। संजय संजय आपको पता है ये बच्चे कहां पढ़ रहे हैं? संजय भी और विस्तार से बताएंगे। ये बच्चे वहां पढ़ रहे हैं जहां नक्सलियों ने लिखा है, नक्सलियों ने जहां तख्ती लगा दी है।
कि विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करो। मतलब आप समझ रहे हैं, जब मेरे सहयोगी शहनवाज खान इस स्कूल की स्टोरी करने जा रहे थे तो नक्सलियों के बैनर पोस्टर का सामना करते हुए जा रहे थे। और यकीन मानिए, बाइक जिस रास्ते पर चल रही थी उसके नीचे उसके नीचे बम भी प्लांट हो सकता है। अभी दो जवानों की शहादत हुई है। Vistaar News आपको इतने अंदर की तस्वीर दिखाएगा। संजय, मैं गलत तो नहीं हूं, जहां शहनवाज जा रहे हैं वो तख्तियां भी दिख रही हैं। संजय जब बताएंगे तो बगल में आप उन विजुअल को चलाइएगा। संजय बताइए अगर मैं गलत हूं तो।
ये Vistaar News और ये हमारे साथी और इनकी मेहनत को सलाम है। आज हमने कहा कि ऐसी तस्वीरें चाहिए इस इलाके की। तेज बारिश हो रही थी और ये जो इलाका है यहाँ हर पेड़ पर, शहनवाज ने मुझे आके बताया, हर पेड़ पर नक्सली नारे लिखे हुए थे, यहाँ तक कि प्रवेश निषेध भी लिखा हुआ था। माओवादियों की अनुमति के बिना यहाँ प्रवेश नहीं कर सकते। ये माओवादियों की सरकार की जगह है। यहाँ नक्सली कभी बैठकर लाल आतंक का पाठ पढ़ाते थे, लेकिन आज अगर वहाँ एक झोपड़ी नुमा स्कूल भी खुल गया है तो हमारे लिए तो यही राहत की बात है। पत्रकार होने के नाते मेरा फर्ज बनता है कि मैं ऐसी तस्वीरों को की निंदा करूं, सरकार को कोसूं, लेकिन मैं जानता हूं कि वहां झोपड़ी में स्कूल चालू होना भी अपने आप में कितनी बड़ी बात है। यही वजह है कि आज इस तस्वीर को हमने लड़कर, आपसे लड़के मैंने इस तस्वीर को अच्छी तस्वीर में डाला।
अरे लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था यार, बदनाम मत करो। एक ही बार आपने कहा था और मैंने कहा बहुत कायदे की स्टोरी है, आप इसमें ये बदनाम कर रहा है संजय ठाकुर, झूठ बोल रहा है। लेकिन आपकी मेहनत और शहनवाज की मेहनत को सलाम है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका और शहनवाज का। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं और बाबा बर्फानी की जय कहते हैं। बाबा बर्फानी की जय क्यों कह रहा हूं मैं? जय जय बाबा बर्फानी। अब इसकी बात करते हैं। ये खबर भी हमसे और आपसे जुड़ी है, इसलिए आपको बताना जरूरी है। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से बाबा के भक्तों के जाने का सिलसिला शुरू हो गया है। Vistaar News आपका अपना चैनल है, आपसे जुड़ी खबर है, पूरा अपडेट बताना पड़ेगा ना भाई, कब जाना है, कैसे जाना है। इसलिए चलिए अब बाबा बर्फानी के दरबार की बात कर लेते हैं। चहलकदमी शुरू हो गई है, भोले के भक्त झूमने लगे हैं, तैयार हैं मुश्किल रास्तों से होते हुए बाबा के दरबार में हाजिरी लगाने के लिए। साल में एक बार बाबा का दर्शन होता है, मतलब समझ रहे हैं लोगों में कितना उत्साह रहता है, कितना उत्साह रहता है। मैं भी गया हूं, मैं भी आपको बताऊंगा कि कैसे रात में, कैसे दिन में, हर समय पहाड़ चढ़ने को लोग तैयार रहते हैं, क्योंकि पूरा साल इंतजार करते हैं, पैसा जमा करते हैं, प्लानिंग करते हैं, फिर भोले बाबा के दरबार में हाजिरी लगाते हैं। श्रद्धा की मिसाल है अमरनाथ यात्रा। हर कोई चाहता है कि एक बार जिंदगी में बाबा बर्फानी का दर्शन हो जाए ताकि जिंदगी धन्य हो जाए। मैं अपनी कहानी बता देता हूं, बड़ी संक्षिप्त है। मैं गया था तीन सौ सत्तर के दौरान, बाबा बर्फानी को कवर करने गया था मैं, और बाबा का आशीर्वाद ऐसा हुआ कि दो महीने कश्मीर में ही रह गया।
और तीन सौ सत्तर तीन सौ सत्तर जब हटाया गया वहां से, तब मैं दो महीने कश्मीर में था और वहां बाबा बर्फानी के दर्शन करने जब गया तो मैं वहां सी आर पी एफ के कैंप में था, वहीं रहता था, वहीं खाता था। लंगर लगते हैं, खूब अलग अलग खाना फ्री में लोग खिलाते थे। आप लोग भी जाइएगा। अब ये तस्वीर देखिए ना, भोपाल की तस्वीर है। कैसे महिला, युवक, हर कोई कतार में खड़े होकर एकदम से उत्साहित हैं, बम बम भोले का नारा लगा रहे हैं। अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा की जीवंत तस्वीर देखने के लिए सब लोग उमंग में दिखाई दे रहे हैं। मालवा एक्सप्रेस से तीन सौ आठ महाकाल के भक्त अमरनाथ यात्रा के लिए रवाना हो गए हैं। Vistaar News सब कुछ आपको दिखाएगा, स्टेशन पर कैसा माहौल है, श्रद्धालु कितने उत्साहित हैं, सब कुछ देख लीजिए। और हाँ, जो लोग देख रहे हैं अपने परिवार को भी दिखा दीजिएगा कि देखिए भाई आप सुरक्षित जा रहे हैं, ये Vistaar News का कैमरा फॉलो कर रहा है। अधिकारी से लेकर महिला और बच्चों तक में कैसा उमंग है। हमारे सहयोगी और मध्य प्रदेश के ब्यूरो चीफ श्याम सिंह तोमर ने पूरा माहौल दिखा दिया है, लोगों से बात की है, क्या कह रहे हैं जो लोग दर्शन करने जा रहे हैं, पूरी रिपोर्ट देख लीजिए श्याम सिंह तोमर की, दिखाइए भाई।
आपकी क्या तैयारी है?
मैं कई सालों से जा रहा हूँ और इस बार मंडल की बहुत व्यवस्थाएं अच्छी हैं, इसीलिए महिलाएं भी ज़्यादा जा रही हैं।
अच्छा,
मैं लगातार सत्रह सालों से भोलेनाथ के दर्शन के लिए जा रहा हूँ और हर साल त्रिशूल लेके जाता हूँ और भारत माता का झंडा लेके जाता हूँ।
बच्चा साथ नहीं जा रहा, मैं जा रहा हूँ। पिछले चार साल से जा रहा हूँ भैया के साथ। हमारे समिति के मेन अध्यक्ष जी हैं, इन्हीं के साथ मैं जा रहा हूँ और काफ़ी अच्छी व्यवस्था है वहाँ पे और वहाँ किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं है।
बम भोले। मेरे को जाते हुए कम से कम पंद्रह साल हो गया है। मैं सबसे यही गुजारिश करूंगा, सब अच्छे से जाएंगे और सबके अच्छे से दर्शन होंगे। जय भोलेनाथ की।
हर तरह के लोग हैं, हर तरह के एक्सपर्ट लोग हैं और सभी सबको समय समय पे सारी व्यवस्थाओं का जायजा लेते हैं। हमारी टीम में से कोई भी मेंबर किसी भी प्रकार से तकलीफ में न रहे, उसकी पूरी सुरक्षा।
देख लिए ना, बहुत बड़ी यात्रा है, भारत के मस्तक की यात्रा है। लोग सोचते हैं, कतराते हैं कि भाई कैसे जाएंगे इतनी दूर, लेकिन एक परिवार ऐसा है जिसकी तीन पीढ़ी एक साथ अमरनाथ की यात्रा कर रही है। क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या महिला, क्या जवान, महादेव के नाम पर सबके हौसले बुलंद हैं। देख लीजिए श्याम सिंह तोमर की ये रिपोर्ट भी।
आप भी जा रही हैं यात्रा पर, आपने कैप लगा रखी है,
जी बिल्कुल, मैं भी जा रही हूँ। हाँ जी।
तो क्या तैयारी की है आपने?
तैयारी पूरी तैयारी, हम लोग घूमने गए थे सुबह, मॉर्निंग वॉक बहुत ज़रूरी है वहाँ जाने के लिए और फिटनेस का काफ़ी ख्याल रखा और अभी हम लोग बहुत उत्साहित हैं जाने के लिए।
क्या फर्स्ट टाइम जा रही हैं आप?
जी नहीं, मेरा सेकंड टाइम है।
तो कितने दिन का टूर है ये?
ये दस दिन का है वैसे तो। अभी हम छब्बीस तारीख को आज निकल रहे हैं, छः तारीख को वापस आएंगे।
माता जी आप भी जा रही हैं, कैप लगाई है आपने, क्या क्या तैयारी है आपकी?
बहुत अच्छी तैयारी कर ली।
पहली बार जा रही हैं आप?
ना, पहली बार जा रही है।
पहली बार जा रही हैं और साथ में परिवार भी है मुझे लगता है।
हाँ हाँ, बी एन वगैरह।
आप भी साथ में, आप इनकी बहन हैं, क्या तैयारी की आपने?
हाँ, छोटी बहन है। सब कुछ तैयारी करी, जो जो वहाँ पर लगता है वो
खूब चलना चाहिए, पहाड़ का है तो वहाँ पर कैसे सांस फूल सकती है, ये सब तैयारी की आप?
तैयारी करी, योगा वगैरह सब किया है।
अच्छा, एक बात बताऊं आपको, जब आप दर्शन करने के लिए जाते हैं तो घुड़सवारों का इंतजार करते हैं, फिर घुड़सवारों से रेट तय करते हैं, फिर जब लौट कर आते हैं लस्त हो जाते हैं, पस्त हो जाते हैं। लेकिन जब आप जाते हैं ना, जब आप जाते हैं तो आपको ये बिल्कुल महसूस नहीं होता। आप इतने उत्साहित होते हैं, इतने उत्साह उत्साहित होते हैं। मैं उस पूरे परिस्थितियों को फील कर चुका हूं। खूब ठंड है और पहाड़ कई बार गिरता रहता है, जहां पानी छू वहां इतनी ठंड कि लगता है नहा के कैसे दर्शन करें। लेकिन उसके बाद भी जब आप जाओ तो बाबा में इतनी शक्ति है कि आपको दर्शन करवा कर आशीर्वाद देकर ही भेजते हैं। ऐसी तस्वीर आप पूरे देश में आपको देखने को मिलेगी। बाबा बर्फानी को लेकर लोगों में जो श्रद्धा है, जो विश्वास है, जो आस्था है, उसका कोई तोड़ नहीं है। और इस खबर पर मैं इतना वक्त इसलिए दे रहा हूं क्योंकि लाखों लोग जाते हैं बिना किसी परवाह के। और इसलिए ये जो पूरी तस्वीर है, मकसद ये है कि Vistaar News के जरिए आपके परिवार के लोग अगर आपको देख रहे हैं तो कम से कम ये समझ पाएं कि आप सकुशल जा रहे हैं, आप उत्साहित जा रहे हैं। क्योंकि जब अमरनाथ की यात्रा के लिए लोग जाते हैं, केदारनाथ की यात्रा के लिए लो, लोग जाते हैं तो चिंतित भी होते हैं। वो ये मान कर जाते हैं कि हम बहुत जोखिम भरे यात्रा को गले लगा लिए हैं और दर्शन करने जा रहे हैं। इसलिए आप सुरक्षित पहुंच रहे हैं, बहुत उत्साहित पहुंच रहे हैं, इसलिए सब कुछ आपको दिखा रहा हूं, बता रहा हूं। तारीख याद रखिएगा उनतीस जून, जब अमरनाथ यात्रा के पूरे रास्ते पर बम बम भोले की गूंज सुनाई देगी। कोशिश करूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि अमरनाथ यात्रा से ही आपको तस्वीर दिखाऊं। चलिए, आज ये भी अगर बाबा चाहे तो मुझे भी बुला लेंगे। मुकेश दरे, आप तैयार रहिएगा, आपको आप ही को जाना पड़ सकता है। खैर, इसी दिन पहला जत्था रवाना होगा। जम्मू से लेकर पहलगांव होते हुए बाबा बर्फानी के दरबार तक पूरा माहौल भोलेमय रहेगा। जम्मू पूरा तैयार है। छब्बीस जून यानी कि आज से जम्मू में ऑफलाइन टोकन का काम भी शुरू हो गया है। सब कुछ बता रहा हूं, सब कुछ बता रहा हूं। अब देखिए, भोले बाबा का कपाट तैयार है, प्रशासन तैयार है, भोले बाबा के भक्त तैयार हैं, तो तैयारी दिखाना तो बनता है। क्या क्या प्रबंध किया गया है सब कुछ दिखा दीजिए, दिखाइए भाई।
कश्मीर में लगभग तीन हजार आठ सौ अट्ठासी मीटर की ऊंचाई पर हिमालय में स्थित बाबा बर्फानी के गुफा की श्रद्धा और आस्था अपने आप में अद्भुत है। इस यात्रा को बेहद दुर्गम माना जाता है, जहां देश विदेश से श्रद्धालु प्राकृतिक रूप से बने शिवलिंग के दर्शन के लिए पहुंचते हैं। अमरनाथ गुफा की यात्रा को लेकर सरकार हमेशा विशेष तैयारी में रहती है। जून, जुलाई और अगस्त महीने में चलने वाली इस यात्रा पर सुरक्षा और सुविधा का खास इंतजाम किया जाता है।
गृह मंत्री अमित शाह ने उच्च स्तरीय मीटिंग के दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजामात के निर्देश दिए थे। सुरक्षा की बात की जाए तो सेना के साथ साथ अर्धसैनिक बल और स्पेशल फोर्सेस की विशेष तैनाती की गई है। सुरक्षा बलों के अलावा सी सी टी वी कैमरों से भी यात्रा की विशेष निगरानी रखी जाएगी। अगर यात्रियों को इस बार मिलने वाली सुविधाओं की बात करें तो तत्काल पंजीकरण सुविधा छब्बीस जुलाई से उपलब्ध करा दी गई है। इसके लिए जम्मू में विभिन्न स्थानों पर पांच केंद्र स्थापित किए गए हैं। जम्मू में एक टोकन केंद्र भी बनाया गया है। पंजीकरण और टोकन केंद्रों में शेड और टेंट भी लगाए गए हैं। श्रद्धालुओं के लिए आर टी सी की बस की सुविधा की भी पहल की जा रही है। बात अगर स्वास्थ्य व्यवस्था की करें तो यात्रा मार्ग पर पचपन चिकित्सा केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसमें छह बेस अस्पताल शामिल है। बालटाल और चंदनबाड़ी में सौ बिस्तरों वाला अस्पताल स्थापित किया गया है। यात्रा के लिए एक सौ तिहत्तर विशेषज्ञों, दो सौ चौवालीस चिकित्सा अधिकारियों और नौ सौ अंठानवे पैरामेडिकल कर्मी सहित एक हजार चार सौ पंद्रह स्वास्थ्य देखभाल कर्मचारी को तैनात किया गया है।
मकसद होता है कि आठ से नौ सीधे मुद्दे की बात में आपके मुद्दे की बात करूं, सब कुछ बता दूं, सब कुछ समझा दूं कि आखिर आपके लिए जरूरी क्या है। आज मैंने आपको बता दिया कि देश से जो, संसद से जो तस्वीर आई है, राजधानी दिल्ली से लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर से जो तस्वीर आई है, वहां के तस्वीरों का विश्लेषण कर दिया। इसके साथ ही आपको बता दिया कि केजरीवाल को झटका मिला है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों ही सरकार ने, दोनों ही प्रदेश के मुख्यमंत्री ने मीसाबंदियों का सम्मान किया है, ऐलान किया है योजनाओं का, ये बता दिया। और ये बता दिया कि स्कूल कैसे चले हम, स्कूल तो चल दिए हम, लेकिन स्कूल कैसे चले हम। और अंतिम में आपको बाबा भोलेनाथ के दर्शन करा दिए। जाइए, पीछे पीछे मैं भी आता हूं। फिलहाल अभी मुझे जाने की इजाजत दे दीजिए। और आपको ये बता देता हूं कि शो को लेकर अपने सुझाव हर दिन दीजिएगा। आप दे रहे हैं, आप दे रहे हैं, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। फेसबुक में हर दिन एक बजे मैं लाइव जुड़ता हूं Vistaar News के फेसबुक में। और कल कोशिश होगी कि मैं ट्विटर में भी जुड़ूं, यूट्यूब में भी जुड़ूं, लेकिन आप फेसबुक अगर फॉलो कर रहे हैं तो फेसबुक में आज चालीस लोगों ने सवाल भेजे हैं अपने। हम धीरे धीरे स्क्रूटनी करवा रहे हैं, सारे सवाल लेंगे और फिर उसके बाद स्टोरी करवाएंगे। ट्विटर में भी टैग करके आप लोग हमसे कह रहे हैं कि इस स्टोरी को करिए। सब स्टोरी जो आप लोग कह रहे हैं वो उसकी छटनी स्क्रूटनी हो रही है और पूरी लिस्ट बन रही है। थोड़ा वक्त लग सकता है, लेकिन एक एक स्टोरी दिखाऊंगा, ये मेरा वादा है, क्योंकि Vistaar News आपका अपना चैनल है।